हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली ग्यारह बजे आपके लिए एक शानदार session आता है जो कि Target The Maths है फॉर ऑल गवर्नमेंट एग्जाम्स। आप निश्चिंत होकर इस session में पढ़ सकते हैं और आपके लिए बहुत कुछ आज खास होने वाला है। Partnership के हम प्रश्न करने वाले हैं, पार्ट नंबर थ्री है और लेक्चर नंबर बावन हम कवर कर रहे हैं। उसके बाद यानी कि जो कल चैप्टर स्टार्ट होगा वो होगा मिक्सचर एंड एलिगेशन, उसमें अलग मजा है। तो हर एक चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी और मजेदार साबित होने वाला है। बस एंजॉय करिए मेरे साथ maths को। साथ के साथ आपको बता देना चाहता हूं ये पूरा टाइम टेबल है। ग्यारह ए एम अपनी क्लास चलती है, साढ़े बारह बजे ग्रुप डी के लिए क्लास होती है और उसके बाद में पांच बजे आपका नया foundation batch, new batch beginner to expert आज से शुरू हो रहा है। जो भी विद्यार्थी मेरे साथ जुड़ रहा है मैं उससे यही कहूंगा कि निश्चिंत हो जाए। आज से शुरू हो रहा है नया बैच, तो अभी जुड़िए मेरे साथ और एग्जाम को फोड़िए और अच्छे से तैयारी करेंगे। आज पूरी पृष्ठभूमि में बांध दूंगा कि कैसे कैसे हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं और क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं, तो काफी मजा आएगा भाई, पहले बता देता हूं। तो आप बस मेरे साथ जुड़ते रहिए। साढ़े छह बजे ग्यारह बजे वाली क्लास का टेस्ट होता है, रेगुलर टेस्ट होता है, लाइव टेस्ट होता है और आप सभी को ये इसलिए देना होता है क्योंकि जब आप ग्यारह बजे वाली क्लास में कुछ सीखोगे तो इसका परफॉर्मेंस यहां आपको दिखेगा, एज ए रैंक भी दिखेगा। और रात को आठ बजे मैं मॉक टेस्ट कंटिन्यू आपके ले रहा हूं। आप बस बिल्कुल निश्चिंत होकर उन मॉक टेस्ट की तैयारी करें मेरे साथ में मिलकर। सभी एग्जाम्स के लिए मैं पढ़ा रहा हूं, आप निश्चिंत होकर मेरे साथ कंटिन्यू बेसिस पे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, maths मेरे साथ कंटिन्यू करिए, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है कभी भी इस लेवल पर। और आपको हर एक टॉपिक मैं क्लियर करूंगा, हर एक टॉपिक, ठीक है। चलिए, तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूं कि टॉपिक वाइज हम सारी चीजें कवर करने वाले हैं और Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है मेरे साथ। Sahil ten as a code लगाओगे तब आपको जुड़ना है मेरे साथ में। और Unacademy पर आप कहीं भी सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको डिस्काउंट मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। हाँ, और मेरा नया कोर्स भी तो आ गया भाई आज से, जिनको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन करो मस्ती से। और इलेवन ए एम वाली जो क्लास है वो साढ़े छः बजे टेस्ट होगा, उसका लाइव टेस्ट होता है, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट होता है, बड़ा मजा आता है यार, आपकी रैंक आती है, आपको सीखने को मिलता है। Partnership का तीसरा टेस्ट होने वाला है। सो ये सब इंटरेस्टिंग चीजें लगातार चलती हैं और चलती रहेंगी। आरआरसी ग्रुप डी के लिए बेस्ट एवर क्वेश्चन साढ़े बारह बजे होगा। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था कि तेरे बस का नहीं है, उनको भी करके दिखाना है। तो बात वही है बस कि जब मोटिवेशन अगर क्रिएट करना हो तो आसपास की नेगेटिव चीजों से कर लीजिए ना यार, खुद नेगेटिव क्यों होते हो? हाँ, बनना है तो इतने, कहते हैं कि इतने इलास्टिक बन जाइए जिससे कि कोई चीज आपसे टकराए तो उतनी तेजी से वापस चली जाए। ये मेंटेलिटी रखो आप, ऐसा बाउंस बैक करो कि समस्या को भी लग जाए भाई किसके पाले पड़ गई मैं। ठीक है, गजब करोगे आप लाइफ में अगर आप ढंग से पढ़ाई करें। और पीईटी का कल पेपर था, यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी का, मैं नहीं कह रहा हूं कुछ भी, लेकिन काफी सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट आए कि सर मैं 25, मतलब जो भी क्वेश्चंस थे, डीआई जो थी, मैंने कहा था कि आपको कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है, मैं जो पढ़ा रहा हूं वो पढ़ो, विश्वास रखो, विश्वास रखो। और जिन्होंने विश्वास रखा कल परचम लहरा कर आए हैं। अब मैं क्या कहूं बताओ, सच में मतलब अमेजिंग, क्लासरूम की डीआई आ गई, और क्या चाहिए तुम्हें, है ना। अभी मैं पेपर भी कराऊंगा, कल उसका पेपर कराने वाला हूं। पीईटी के दो पेपर मेरे पास आ चुके हैं, स्टूडेंट्स ने भेज दिए मुझे स्कैन करके। मैंने भी पेपर बना तो लिए हैं, लेकिन बस अब उनको कराना बाकी है, तो कराऊंगा, है ना। तो चिंता ना करो, आप ऐसे ही फोड़ दोगे। पांच वाक्य जीवन में सफल होना है तो ध्यान रखना। और आज दो बजे मैं ये इवेंट लेकर आ रहा हूं कि कैसे करें सीबीटी टू की तैयारी, है ना। सही वही है जो समय से हो जाए। आप सोच रहे हो कि तब रिजल्ट आएगा तब से करूंगा, ऐसे नहीं है, करो तैयारी तो कर, तैयारी करो। और मैं आपको देखो ज्यादा वर्डन नहीं बढ़ाने वाला हूं, आपको ऐसा नहीं अलग से कुछ नहीं करने वाला हूं आपके लिए। मैं मैं आपको एक सही सलाह दूंगा कि करना क्या है, जो आप कर रहे हो वो सही कर रहे हो बस, अब आपको पता ही नहीं है तो मैं एक आपको रियलाइज कराने वाला हूं कि आपको करना क्या है। सो दो बजे मेरे साथ जुड़िएगा, छोटा सा इवेंट होगा लेकिन आपका दिमाग में सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिएगा तो स्टार्ट करते हैं चीजों को। होमवर्क मतलब जो ये क्वेश्चंस थे वही करने वाले हैं हम। तो चलिए मैं आपको समय देता हूं, आप एक बार ट्राई करो, मजा आता है यार, partnership एक अपने आप में मस्त चैप्टर है, एक बार ट्राई करो, फिर हम इसको शुरुआत करेंगे इस क्वेश्चन को करने की। चलिए सर, काफी सारे बच्चों के आंसर आ गए हैं, आप सामने देखिएगा कि कैसे इस कॉन्सेप्ट को आप करने वाले हैं क्लियर। सर ए और बी है ना, तीन हजार रुपए और बी है ना पी रुपए लगाकर इन्वेस्ट करता है। आरंभ से छह महीने बाद बी अलग हो जाता है, यानी कि आरंभ से छह महीने बाद क्या हो जाता है, बी मतलब काम वाम छोड़ देता है।
एवं सी एक निश्चित निवेश के साथ ए के साथ साझेदार बन जाता है। एक साल के अंत में वार्षिक लाभ के रूप में लाभांश का अनुपात ये है, तो सी ने कितनी राशि इन्वेस्ट की थी? अब आप सिंपल सा एक चीज मुझे बताइए, आपको क्या पूरे का इन्वेस्टमेंट पता है क्या? बोले नहीं पता। क्या आपको टाइम पता है क्या एबीसी का? हाँ, आपको टाइम पता है। ए बारह महीने काम करता है, बी जुड़ता है छह महीने बाद चला जाता है, छह महीने तक काम किया, फिर सी आ जाता है और सी भी छह महीने तक काम किया, यानी कि ये टाइम है इनका। लेकिन टाइम का अनुपात कितना हो जाएगा? दो अनुपात एक अनुपात एक आपके टाइम का रेशो हो गया। आपके प्रॉफिट का रेशो क्या हो जाएगा भाई? आपके जो प्रॉफिट है उसका रेशो क्या हो जाएगा? पांच अनुपात चार अनुपात तीन। तो आप मुझे बताइए सर, इन्वेस्टमेंट का रेशो क्या हो जाएगा बताओ? पांच बटे दो, चार बटे एक, तीन बटे एक, पांच अनुपात आठ अनुपात छह। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी तो नहीं है? मेरे को आप बताते जाओ भाई। ऐसे ही कर रहा हूं, बिल्कुल नेचुरल तरीका है। Profit upon time, profit upon time, profit upon time, ये आ गया हमारे पास इसका। अब बोला गया है कि ए ने तीन हजार रुपए लगाए तो सी ने कितना लगाया होगा? ए ने अगर तीन हजार रुपए लगाए हैं, ये लो भाई, तो एक रेशो बराबर छह सौ, तो इसने छत्तीस सौ रुपए लगाए। क्या बोलते हो बताओ? तो इसने कितने लगाए होंगे? अड़तालीस सौ रुपए। सब कुछ आ जाता है। क्या था बताओ क्वेश्चन में? बोले कुछ भी तो नहीं था। सी ने कितनी राशि लगाई? थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज लगाई। मजा आया भाई? क्लियर हो रहा है? कॉन्सेप्ट में दम आना चाहिए भाई। हमारे सर कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं बस, और हमें कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ, वो भी आप अपने दिमाग से करना, धीरे धीरे सब आ जाएगा, एक बार कोशिश कर लो बस। <clears throat> थोड़ा सा टिपिकल लग सकता है लेकिन हाँ हाँ फाउंडेशन बैच भाई आज से स्टार्ट है। देखो अब घबराना नहीं है, आपको डर लगेगा, आपकी कैलकुलेशन भी आपको तकलीफ देगी, लेकिन सीखना तो है भाई, ये तो रास्ता है, मोहब्बत है तो फिर गम भी है। देखिए पी ने अड़तीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट कर दिया सर, शुरू कर दिया, और पांच महीने के बाद क्यू पचपन हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है।
पी ने अड़तीस हजार और पांच महीने बाद क्यू पचपन हजार, और वर्ष के अंत में कुल लाभ इतना है। सब्र करो, पहले आप ऐसा कर लो सर, आप अड़तीस अनुपात पचपन आ गया आपका, क्या आ गया ये इन्वेस्टमेंट। आपका टाइम कितना आ गया सर? टाइम पांच महीने, तो पांच महीने बाद क्यू अपने पूंजी के साथ जुड़ता है, यानी कि पांच महीने बाद जुड़ता है तो सात महीने के लिए, और ये बारह महीने के लिए। जैसा है मैं तो वैसा ही करना हूँ भाई, मैं क्या करूँ बताओ। कुल लाभ दे रखा है तो अब इसका रेशो देखो, बारह अट्ठे छियानवे, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस और नौ पैंतालीस, सात पंजे पैंतीस, सात पंजे पैंतीस और तीन अड़तीस, कुल मिलाकर ये कितना आ गया आठ सौ इकतालीस। यही तो हो गया टोटल अनुपात, जैसा है वैसा है, उसमें आपको तकलीफ नहीं लेनी है, वो क्वेश्चन अपने आप चल रहा है, आप खुद ही देख रहे हैं। तो ये 841 आ गया गुरुजी, और यही 841 टोटल प्रॉफिट के बराबर होगा, क्योंकि ये प्रॉफिट का ही तो अनुपात है, लाभ का ही तो अनुपात है। यस, अब दिमाग लगाओ यार 841 से कितनी बार जा रहा है 2523, सोचो सोचो सोचो, अपने आप दिख जाएगा। बोले सर तीन बार जा रहा है, देखो बुरा मत मानना। मैंने कहा क्यों मानूंगा भाई, ये लो तीस आ गया आंसर। पी और क्यू के अंतर कितना है मुनाफे का, तो इनका जो अंतर आ रहा है वो कितना आ रहा है चार सौ छप्पन माइनस तीन सौ पिचासी, छह में से पांच गया तो एक, और ये हो गया सेवेंटी वन इंटू तीस, और ये आंसर आ गया भाई सात तिया इक्कीस सौ तीस। कैसा लगा बोलिए भाई, जल्दी से मुझे बता दीजिए। जब कोई चीज आपको टफ लगने लगे आप बस थोड़ा सा मुस्कुरा दो, आसान हो जाएगी। मजा आया? चलिए सर, वेरी गुड। नेक्स्ट आइए, आराम से करना, आप इसको भी आराम से करना, एक एक करके। चलिए मैं समझाऊंगा, आप करेंगे तभी तो मजा आएगा। देखिए बोला जा रहा है सर ए है, बी है और सी है ने एक साझेदारी में प्रवेश किया। ए ने 2560 रुपए इन्वेस्ट कर दिए, बी ने 2000 रुपए इन्वेस्ट कर दिए ठीक है, सी का, सी का पता नहीं, सी का ही तो निकालना है। ठीक है, वर्ष के अंत में उनका लाभ इतना है, उन्हें इतने का लाभ हुआ, ए को 320 मिले, ए को 320 मिले भाई, सुनना मेरी बात, ए को 320 मिल गए, तो यार क्या करूं मैं, टाइम का कोई दिक्कत नहीं है, दिमाग चलाओ। मान लो कि इसने एक्स रुपए डाला, सुनना मेरी बात, तो मैं ये कह सकता हूं कि 2560 का इसके निवेश से जो रेशो होगा वो, ये इन्वेस्टमेंट का रेशो है, प्रॉफिट का रेशो भी यही रहने वाला है, तो प्रॉफिट का रेशो कितना होगा, इसका 320 किसके रेस्पेक्ट में 1105 में से घटा दो, अगर टोटल लेना है तो टोटल ले लो, तो मैं 1105 टोटल है तो मैं 1105 में से घटा के ले रहा हूं 320 को, तो ये हो गया सर 5, 10 में से 8 के 2 गया तो 8, और द, अ, मतलब है ना, और 10 में से 3 गया 785। आप में से किसी सज्जन को कोई तकलीफ है क्या, बता दो, अगर है तो भी बता दो और नहीं है तो भी बता दो, बताओ कोई दिक्कत है तो। भाई मैं तो तरीका बता रहा हूं, यहां मैंने अगर इन दोनों को लिया है ना, बी और सी को कंबाइंड करके, तो मैंने यहां बी और सी का ही प्रॉफिट लिया है, देख लो, चाहे ए का प्रॉफिट घटा दिया टोटल में से, बी और सी का बच गया। तरीका है, जैसे भी करना चाहो वैसे कर सकते हो। अब आप काटने के लिए तकलीफ मत लो, मैं हूं ना। तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह सोलह ये, ये हो गया आठ। अब देखो दो हजार प्लस एक्स बराबर सात सौ पिचासी इंटू आठ, देखो कितना आ रहा है, आएगा तो सही, आठ सात छप्पन, छप्पन और पिचासी इंटू आठ, सात सौ पिचासी इंटू आठ, छह हजार दो सौ अस्सी आ गया भाई, छह हजार दो सौ अस्सी आंसर आ गया चार हजार दो सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर सी। कैसा लगा? किसी को कोई भी डाउट है ना तो बताओ। हाँ, और चीजें मैं समझाऊंगा ना भाई, मैं यूं हूं ही इसलिए यहां पर। हाँ, रेशो से, अरे रेशो क्यों लगाओगे यहां पर, आपको दिमाग लगाना है बस। आप इसका रेशो निकालने में क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, आप लास्ट में गुणा करो ना। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने ए का इन्वेस्टमेंट ले लिया क्योंकि, और बी और सी का ले लिया क्योंकि उन्हीं के निवेश का रेशो लाभ के रेशो के बराबर होगा। तो ए का लाभ 320 है और बी और सी का 785। एक बच्चा कह रहा है सर you x क्यों लिए सर, एक्स मानना है ना, मिसिंग था ना, तो कुछ तो लेके चलोगे, पता ही वही तो निकालना है अपन को। यूपीएससी के लिए अलग से नहीं पढ़ना, ये बैच पढ़ सकते हो, मेरा फाउंडेशन पढ़ सकते हो आप। बस मैं आप लोगों को एक बहुत बढ़िया बात कहने वाला हूं कि अगर आप मेरे साथ कंटिन्यू कर रहे हो पढ़ाई में तो फिर तकलीफ मत लो, फिर तो आपकी ओवर थिंकिंग आपको पीछे लेके चली जाएगी और कोई और कोई पीछे लेके जाने वाला नहीं है आपको। बस आप आराम से पढ़ते जाओ, टेंशन नहीं लेने का है, ये मैं विश्वास दिलाता हूं। अब बाकी आपकी मर्जी है, घूम लो दस जगह पचास जगह, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे, बस आप पढ़ते जाओ कंटिन्यू। अगला प्रश्न आपके पास ये है, आराम से करना, आराम आराम से, चलिए करके दिखाओ। सर बी और सी एक साथ कैसे, क्यों नहीं लोगे एक साथ, जब आपको पता है यार यहां पर जो ए है, ए का अलग दे रखा है, तो कंबाइंड जो आएगा बी और सी का आएगा। बी और सी को एक साथ इसलिए लिया क्योंकि बी का डेटा मुझे पता है, जिससे कि रेशो बन गया। नेक्स्ट, अलवर में आ गई क्या भाई? बुक सब जगह जा चुकी है, वरना ऑनलाइन मंगा सकते हो आप। बहुत बढ़िया रेस्पॉन्स रहा है और बच्चों ने सेट की फोटो भी मेरे को भेजने लग गए हैं। वो प्रैक्टिस करते रहो क्योंकि एग्जाम तक वो कंप्लीट होना है आपका, तो अभी से करोगे तो होगा, एक दिन में नहीं होगा, फिर वो रह जाएगा, क्या मतलब है। तो मंगा मंगू की पढ़ाई शुरू करो उस बुक से भी, है ना, वो आपके लिए निकालिए, कोई ऐसे थोड़ी मजाक के लिए करिए वो। ए बी सी एक साझेदारी में प्रवेश करते हैं, ए पूंजी का एक तिहाई योगदान देता है, जबकि बी उतना ही योगदान देता है जितना ए और सी मिलकर देते हैं। अरे वाह, देखना अभी कॉन्सेप्ट, देखना कॉन्सेप्ट। ए जो पूंजी में कितना देता है, एक तिहाई, यानी कि मैंने कहा कि अगर टोटल तीन है तो ए कितना देगा, एक तिहाई, जबकि बी उतना ही योगदान देता है जितना ए और सी मिलकर देते हैं। वाह यार, ये बहुत बड़ी धर्म संकट में डाल दिया भाई ने। बी उतना ही देता है कि जितना ए और सी मिलकर देते हैं। बताओ क्या इक्वेशन बनाए। gd का भी आ रहा है ना, gd का भी जल्दी आ रहा है। दिमाग चलाओ, दिमाग दिमाग दिमाग। तो सर क्या करेंगे आप? मैंने कहा यार मैं सोच रहा हूं कि कुछ तो मान लेते हैं, जैसे कि मैंने इसको तीन माना तो एक इक्वेशन ही बना लेता हूं। कैसी इक्वेशन बनाओगे कि बी उतना ही योगदान देता है जितना ए और सी मिलकर देते हैं, तो ए प्लस सी और बी का जो रेशो होगा वह एक अनुपात एक हो जाएगा क्या? हाँ, बात तो ठीक है। और अकॉर्डिंग टू द कॉन्सेप्ट तीन होना चाहिए, लेकिन तीन तो पॉसिबल ही नहीं है, तो छह कर लो सर। मैंने कहा ये बात आपने सही कह दी साहब, ये बात आपकी दम है। तो अब इसको मैं तीन और तीन में बांट दूं, क्योंकि अब ए बी सी अगर आप छह ले रहे हो तो मामला सेट लग रहा है, तो सी अपना एक हो जाएगा और बी अपना तीन हो जाएगा। क्या बोलती है पब्लिक?
प्लीज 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 सर, दिमाग का खेल है सारा। अभी आप यहीं से तो क्वेश्चन पकड़ना होता है यार, आपको काम यही सीखना है, आपको कुछ अलग नहीं सीखना है। आपको यही काम सिखा रहा हूं कि इस छोटी सी छोटी सी लाइन में कितना तत्व छपा हुआ है, यहां से यहां तक की मैं, कि एक ही पूंजी का एक तिहाई योगदान देता है। अब एक तिहाई मैंने लिखा था एक बटे तीन, तो तीन मैंने मान लिया टोटल और उसका एक लिख दिया था, लेकिन अब आगे आगे बढ़ा क्योंकि बी उतना ही योगदान देता है जितना ए और सी मिलकर देते हैं, बैठा ही नहीं रेशो, एक अनुपात एक आ रहा है। मैंने कहा भाई क्या करूं अब? बोले यार ऐसा करो सर, इसको आप डबल कर दो जिससे कि वो भी छह हो जाएगा तो तीन तीन में बढ़ जाएगा, वरना तीन को कैसे बांटता मैं, साढ़े तीन डेढ़ डेढ़ थोड़ी बांटता, अच्छा नहीं लगता ना यार। तो मैंने उसका रेशो सेट करने के लिए कि वो सम संख्या हो जाए तो दो का गुणा कर दिया, तो छह का तो ये दो हो गया एक बटे तीन, और बी कितना है तीन, और ये एक। आया मजा? अब क्वेश्चन में कुछ है? क्वेश्चन में कुछ है? अब कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में, क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया। वर्ष के अंत में नौ नौ सौ रुपए का लाभ होता है तो सी का हिस्सा बता दो। ये ले भैया, छह रेशो बराबर नौ सौ, एक रेशो बराबर डेढ़ सौ, सी का हिस्सा आ गया डेढ़ सौ रुपया, क्योंकि एक रेशो ही पूछा है। काम खत्म। हाँ राहुल पटना में अवेलेबल है, सब जगह अवेलेबल है, ले सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, आराम से करना, ये वही क्वेश्चन है फ्रैक्शन वाले। अब फ्रैक्शन शुरू हो चुका है जहां पर वन अपॉन वाली बात आ गई। अब आपका दिमाग जानना चाहता हूं कि आप एलसीएम क्या लेते हो, पूंजी का, टाइम का, देखते हैं। गलती कर लो यार तुम पहले, मैं समझा दूंगा सारी चीज, ट्राई करिए एक बार। <clears throat> चलिए अब काफी सारे आंसर आ रहे हैं। चलिए मैंने समय इसलिए दिया क्योंकि आप पहली बार ट्राई कर रहे होंगे, गलती भी होंगी आपके साथ में, देखिएगा। आइए सर, ए है ना, ए समय के एक बटे छह के लिए पूंजी का एक बटे छह, सब्र करो, समय के एक बटे तीन के लिए पूंजी का एक बटे तीन, ठीक, शेष के लिए पूरे समय के लिए। इस पूरे समय पे मैंने गोला बना दिया क्योंकि यहां बच्चा गड़बड़ कर जाता है। अब आप मुझे बताओ मैं टोटल कैपिटल क्या मानूं आपकी? अब बताओ ना यार, मतलब आप खुद दिमाग लगाकर बताओ क्या टोटल कैपिटल क्या माने जिससे छह से भी कट जाए और तीन से भी कट जाए। एलसीएम मानना होता है हमेशा, याद रखना। और टोटल टाइम क्या मानूं मैं जो छह से भी कट जाए तीन, तीन से भी कट जाए। तो देखो सर आप बुरा तो मानो मत, आप ऐसा करो कैपिटल भी छह रेशो मान लो और टाइम भी छह रेशो मान लो। उससे क्या होगा, उससे देखो बहुत आसान हो जाएगा आप कॉन्सेप्ट। जैसे कि ए है, ए ने कितना निवेश किया, एक बटे छह समय के लिए एक बटे छह, यानी कि एक रेशो निवेश किया है। पहले मैं निवेश लिख रहा हूं बस। बी ने कितना निवेश कर दिया, एक बटे तीन यानी कि दो, और सी ने कितना कर दिया, शेष पूंजी, तो दो और एक तीन, तो तीन बच गई। इन्वेस्टमेंट क्लियर है क्या? अरे दोस्तों ओ गांव वालों, इन्वेस्टमेंट क्लियर है क्या भाई? मेरे गांव वालों इन्वेस्टमेंट क्लियर है? चलिए सर अब टाइम की बात करते हैं। टाइम एक बटे छह यानी कि वही एक, एक बटे तीन यानी कि वही दो, टाइम की बात कर रहा हूं, और पूरा समय यानी कि छह का छह, बस हो गया काम। तो investment into time, investment into time, investment into time क्या होता है, प्रॉफिट। तो एक अनुपात चार अनुपात अठारह। चलिए छियालीस सौ के लाभ में से बी का हिस्सा बता दो। तो हम यहां कह सकते हैं तेईस रेशो आ रहा है, तेईस रेशो बराबर छियालीस सौ, एक रेशो बराबर आपका दो सौ, तो बी का हिस्सा बताना है आठ सौ। मजा आया नहीं आया बताओ? तकलीफ होती है, लेकिन वो शुरुआती तकलीफ आने वाले सुख का अंदेशा भी तो होती है। सर तीन कहां से आया बताना, बता दो। ये वाला तीन, भाई टोटल छह धन है, ए को एक रुपया मिल गया, बी को दो रुपया मिल गया, तो सी को कितना बचा, तीन ही तो बचा है ना। और ये टाइम छह क्यों, क्योंकि मैंने देखो गोला कर रखा है पूरे समय के लिए, तो पूरा समय तो छह ही है ना। बाकी उनका जो समय था वो एक बटे छह यानी कि एक, एक बटे तीन यानी कि दो, ऐसे करना बोला जा रहा है, हर चीज बता दी। अब इस क्वेश्चन को करो, तरीके से करो, सब आएगा। कौन सी चीज है जो ना कर पाओ तुम, करके दिखाओ मुझे, ढंग से पढ़ना।
ग्वालियर में भी आ गई, सब जगह आ गई। और आप अपने आसपास बुक सेलर के पास कांटेक्ट कर सकते हो। मैंने वीडियो सब में बना दिया है आपके लिए, चिंता ना करो, है ना। वीडियो सब बना दिया, मंगाओगे तो फिर आने वाली बुक्स भी मिलेंगी, तो आप थोड़ा सा इसके लिए थोड़ा सा एफर्ट डाल दो, जिससे कि आने वाली बुक्स भी जो आपको वहीं अवेलेबल हो जाए जल्दी से जल्दी। वो पहली बार में ही तकलीफ होती है लाने ले जाने में, है ना। आप मंगा लो आसपास या फिर ऑनलाइन देख लो, है ना। आप देखिए इस क्वेश्चन को करिए। ए बी सी ने क्या किया सर? ए बी सी ने एक अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में क्या कर दिया? अनुपात में इन्वेस्टमेंट कर दिया सर। चार माह के पश्चात ए ने उतना ही धन निवेश किया जितना उसे पहले किया गया था। चार महीने के पश्चात चार महीने तक यही पैसा लगाया। अब बस मेरी बात को आप गौर से सुनो, आ जाओ सब, आ जाओ सब, आ जाओ जल्दी से। देखो, चार महीने के पश्चात ए ने उतना ही धन निवेश किया जितना उसे पहले किया था, जितना उसने पहले किया था। तो उसने कितना निवेश कर दिया? कितना? एक ही रहेगा या दो हो जाएगा? बताओ भाई, उसका धन एक ही रहेगा या दो हो जाएगा? बस मुझे इतना सा बता दो आप, बताओ। दिमाग का खेल है बस, और कुछ भी नहीं है। मैंने पहले ही बोला है आपसे। तो आपसे मैं यही कहूंगा कि सब बेकार की बातें हैं। उसने एक ही रुपया लगाया है और आठ महीने तक वही लगाया है। अभी आपको चौंक हो चौंक जाओगे आप, अभी बता रहा हूं। तथा बी और सी ने अपने निवेश का आधा वापस ले लिया, यानी कि चार महीने तक तो इन्होंने यही लगाया, उसके बाद बचा कितना? तीन बटे दो ही बचा अगले आठ महीने के लिए। उसके बाद पांच बटे दो ही बचा अगले आठ महीने के लिए। यहां तक आप में से कितने लोग मेरे से इत्तेफाक रखते हैं और कितने नहीं रखते हैं वो अभी पता लग जाएगा। अब अब कई लोग समझेंगे कि सर दो लगाओ सर, आप यहां पे, यहां पर आपका दो होना चाहिए। मैंने कहा भाई क्वेश्चन की भाषा ही तो खेल खेल गई, और यही तो सबसे बड़ी चीज होती है कि ए ने उतना ही धन निवेश किया। अगर यहां लिखा रहता ए ने और उतना ही धन निवेश किया, ये और की वजह से सारा खेल बिगड़ गया। अगर और होता तो यहां दो आता, और नहीं था तो एक ही रहेगा।
हाँ यही खेल है बस। तो बस क्या हो गया सर, अब काटा पीटी चालू रखो। मैंने काटा देखो, चार से काट दिया दो बार, चार से कट गया ये, चार से कट गया ये, चार से कट गया ये दो बार, चार से कट गया ये दो बार, दो से कट गया दो, दो से कट गया दो, तो अनुपात आ रहा है सर दो और एक तीन। अब ये पूरा प्रॉफिट का रेशो आ रहा है डायरेक्टली, तीन और तीन छह और पांच और पांच दस, तो तीन छह और दस, यही हमारे लाभ का अनुपात है। क्या बोलते हो? साढ़े छह बजे पर टेस्ट कैसे दें? लिंक डाल देता हूं, टेस्ट आपका डायरेक्टली साढ़े छह बजे शुरू हो जाता है, टेलीग्राम पर भी लिंक मिल जाती है, वो डेली होता है यार, आप आया करो, बड़ा मजा आता है उस टेस्ट में। चलिए मजा आ रहा है। अरे गलती की होगी, मैंने कहा ना कि गलतियों से अगर घबराओगे तो फिर सीखोगे कैसे तुम तुम तो भाग जाओगे, फिर भागना नहीं है ना भाई, सीखना है। मजा आया, ऐसा ही अच्छा लगता है बस। क्वेश्चन में जब लर्निंग होती है ना तो बड़ा दिल खुश हो जाता है, सबका ही हो जाता है भाई। अच्छा चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, तसल्ली से करना, ये partnership से प्यार हो जाएगा आपको, मैं बता रहा हूं ना। आइए, बस खेल भाषा का है, जितनी अच्छी प्रैक्टिस होती है ना उतना ही अच्छा पेपर में रेस्पॉन्स निकल कर आता है। <coughs> चलिए, हाँ आज फाउंडेशन भी स्टार्ट होने वाला है, बहुत सारे काम है भाई। ए बी सी मिलकर कोई व्यवसाय शुरू करता है, वे आरंभ में तीस हजार, चौबीस हजार और बयालीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है। तो तीस हजार को तीस लिख दो, चौबीस हजार को चौबीस और बयालीस हजार को बयालीस। बस काटा पीटी मत करो अभी, क्यों? क्योंकि जब पैसा निकल रहा होता है ना तो वहां तकलीफ होती है फिर काटने में, फिर कैसे निकालोगे? देखो अब क्या बोला जा रहा है, अब बोला जा रहा है सर कि चार महीने के बाद में बी छह हजार और सी दस हजार निकाल लेते हैं, यानी कि इसको तो नहीं छेड़ रहे हो आप, नहीं, चार महीने तक इतना आपने लगा के रखा और इसने कितना निकाल दिया, छह हजार निकाल दिया, तो अट्ठारह हजार बच गया आठ महीने के लिए। इसने चार महीने के बाद दस हजार निकाल दिया तो बत्तीस हजार बच गया आठ महीने के लिए। बस काम खत्म। यहां तक कोई दिक्कत? बोले नहीं है। अब बस अब काटा पीटी देख लो, चार से काटना शुरू करो, चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, बस तो तीस तिया नब्बे, बी बराबर चौबीस और छत्तीस, चौबीस और छत्तीस कितना हो जाएगा साठ, और बयालीस और चौसठ, एक सौ आठ, तीन से कट रहा है, तीस बीस, तीन तिया नौ, तीन चिंग अठारह, दो से कट रहा है, पंद्रह दस और अठारह। सही है क्या? यही आ रहा है सबका? हमसे कोई गलती हो गई हो तो माफ कर देना, बाकी हमारे हिसाब से हमारी गलती हो गई है आज, है कि नहीं? लग तो ऐसे ही रहा भाई, कहाँ कर दी ये नहीं, अरे सही तो था यार, लेकिन अब कैसे करें, कहाँ हुई ये समझ में नहीं आया, बस गलती तो हो गई, मुझे पता लग गया था। कहाँ हो गई कोई बता सकता है? यहां हो गई, वो एक सौ छह आएगा, बस यही गलती हो गई, वो गलती से अपने एक सौ आठ लिख दिया, बताओ चार दूनी आठ कर दिया। चलो कोई नहीं, ज्यादा दूर, ज्यादा दूर नहीं भागे अपन, बच गए। ये पैंतालीस, ये तीस और ये तिरपन, ठीक है। अब बोला गया कि वर्ष के अंत में इतने रुपए का टोटल लाभ है, तो सबको जोड़ो भाई, पांच और तीन आठ, पांच और तीन आठ और चार बारह, एक सौ अट्ठाईस, पांच और तीन आठ, पांच और तीन आठ और चार बारह, एक सौ अट्ठाईस रेशो बराबर पंद्रह छत्तीस जीरो। एक रेशो की वैल्यू निकाल दो, कितनी निकल कर आ रही है, फिर बी का हिस्सा निकाल दो। आ गया भाई, अब तो ठीक है शायद, है ना, चेक कर लेते हैं, ठीक है एक सौ बीस आ रहा है। बी का हिस्सा कितना हो जाएगा, तीस से गुणा करना, छत्तीस सौ आंसर आ रहा है क्या, थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये एक सौ बीस बार जा रहा है, तीस से गुणा कर दिया, बी का हिस्सा छत्तीस सौ आंसर आ रहा है। सर क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या लिखा था, तीन हजार एक का, सही है भाई, क्वेश्चन नंबर तेरह कोई इशू नहीं है, ठीक है। हाँ सर बारह कैसे आया प्लीज बता दो, अनिकेत कह रहा है। अनिकेत जब किसी के बारे में कोई चर्चा ना की जाए ना, जैसे ए कहीं भी डिफॉल्टर नहीं है, ए ने अपना पैसा निकाला नहीं, डाला नहीं, तो ए कितने महीने तक काम करेगा? ए ने चुपचाप इसी धन पर बारह महीने तक काम किया है, यही होता है। तो क्या होता है कि कुछ इंफॉर्मेशन क्वेश्चन छिपा कर रखता है, वो एक एक्सपर्ट बच्चे को ही पता रहती है, और वो एक्सपर्ट अब जब से आप कर रहे हो, आपने वो गलती करी, लेकिन आगे से आपको ये पता रहेगा कि यार ये गलती मेरे को नहीं करनी है। यहां बोलेगा नहीं कहीं पर कि ए बारह महीने काम करता है, कहां बोलेगा वो, नहीं बोलेगा। ये तो आपको खुद को ही समझना है कि ए बारह महीने ही काम करेगा, कहीं आ नहीं रहा, कहीं जा नहीं रहा, इसलिए है ना। अगला प्रश्न करो, तसल्ली से करना, गलती हो जाए तो शर्माना नहीं है भाई, करो करो करो, ट्राई एंड टेस्टेड।
आओ, हरी है, राम है, श्याम है, एक व्यापार प्रारंभ करते हैं। प्रत्येक दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है। पांच महीने के बाद हरी पांच हजार ले लेता है, राम चार हजार ले लेता है, मगर श्याम छह हजार और लगा देता है। कहानी बिल्कुल वही चल रही है कि इसने भी दस रुपए लगाए, इसने भी दस रुपए लगाए, इसने भी दस लगाए। आप अक्सर ये सोचते होंगे कि सर आप हजार क्यों नहीं, हजार क्यों नहीं ले चल रहे हो? मैंने कहा कोई जरूरत नहीं है ना। आप अगर इसको दस हजार को दस मान रहे हो तो चार हजार को आप चार ही मानो, छह हजार को छह मानो और पांच हजार को पांच मानो। तो पांच महीने के बाद हुआ ये सारा काम, तो पांच महीने तक तो यही चला सबका ही। पांच महीने के बाद हरी ने क्या किया, पांच निकाल लिए, तो बचे कितने, पांच, अगले सात महीने तक। इसी प्रकार राम ने चार निकाल लिए, बचे छह, अगले सात महीने तक। प्लस इसी प्रकार छह डाल दिए, सोलह हो गए, अगले सात महीने तक। बात समझ में आ गई? क्यों नहीं आएगी सर, कोई हम बेवकूफ हैं? बोले आ गई सर। चलो अच्छी बात है ना। हाँ बिल्कुल नीट एंड क्लीन काम होता है, इस, ये, इससे बढ़िया चैप्टर ही नहीं है कोई दुनिया में। इतनी ट्रांसपेरेंसी रखता है ना ये चैप्टर, सब कुछ अपना दिमाग का खेल है। ठीक है सर, मान गए बात को, तो करते हैं अब बाकी ठीक है ना सब। हम्म, ठीक है। तो कितना आ रहा है सर, पचास और पैंतीस, पिचासी। हरी का आ गया पिचासी, राम का कितना आ गया पचास और बयालीस, नाइन्टी टू। और श्याम का कितना आ गया पचास और सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बासठ, वन सिक्सटी टू। तो वर्ष के अंत में इतना हो रहा है, तो जोड़ने पर देखो वही आ रहा है तीन सौ उनतालीस रेशो बराबर तीन सौ उनतालीस डबल जीरो, एक रेशो बराबर सौ, तो राम का हिस्सा नाइन्टी टू हंड्रेड। कौन कौन इस बच, कौन कौन इस बच्चा इस चैप्टर को पहली बार पढ़ रहा है और मजा आ रहा है, क्वेश्चन कर पा रहा है, ये मुझे जरूर कमेंट में बताएं अभी। हाँ, न्यू बैच, फाउंडेशन बैच आज से स्टार्ट हो रहा है ना, जिनको जुड़ना है वो जुड़ जाना। जल्दी से बताइए कि आप एंजॉय कर रहे हो ना partnership को? मस्त गजब का चैप्टर है यार, मतलब फीलिंग ही गजब गजब की आती है। और उसके अलावा कुछ हो नहीं रहा, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम बराबर प्रॉफिट, बस पैसा लगाया, हटाया, गिनाया, जुड़ाया, बस वही काम है। अच्छा लग रहा है ना?
यही बात है बस, यही मोटिवेशन देता है और यही सब पेपर में आएगा। आप math को लेकर निश्चिंत हो सकते हो क्योंकि I am here. बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ, कोई भी एग्जाम आप और सब्जेक्ट पर ध्यान दो, बाकी maths मैं संभाल लूंगा। बस जो मैं करा रहा हूं, जैसे प्रैक्टिस में बोलता हूं करो, जो कंटेंट मैं देता हूं आपको वो करो। सर बुक मिल गई, चलो बुक भी करो, हाँ जो भी मैंने बताया करते जाओ, लेकिन जो काम हो रहा है वो करो, क्योंकि प्रैक्टिस मैं इतनी कराता हूं कि आपको कोई टेंशन ही नहीं है। अगला प्रश्न करिए आराम से, करिए आराम से, शुरुआत है और बढ़िया हो जाएगा देखना। अभी gd का निकलेगा तभी तो मिलेगा, निकलने तो दो उसको। एबीसी साझेदार है सर, ए ने लाभ का 20% और बी ने लाभ का 25%, यानी कि एक चौथाई यानी कि 25%, और सी ने इतना रुपया प्राप्त किया, तो ए को कितनी राशि प्राप्त हुई? गजब है यार, है? भाई जब खेल हो गया तो आप ये देखो ना, लाभ हमेशा कितना होता है, अगर परसेंटेज में बात कर रहा है तो ए को 20% लाभ मिला तो बी को कितना मिलेगा 25%, क्योंकि एक चौथाई यानी कि 25%, तो इसको कितना मिलेगा 45 हो गया 55%। आई बात समझ में? अगर ये प्रॉफिट का रेशो है और टाइम का कोई लोचा नहीं है तो इन्वेस्टमेंट का रेशो भी तो यही होगा। तो काट दो 5 से, पांच चौके बीस, पचम पच्चीस और ग्यारह पंजे पचपन। तो आपसे बोला जा रहा है सर 11 रेशो बराबर उनचास सौ पचास है, तो 11 चौके चौवालीस, ग्यारह पंजे पचपन, एक रेशो बराबर 450 हो गया। तो ए को कितना मिलेगा 450 इंटू चार, अठारह सौ रुपया। अरे भाई गड़बड़ हो रही है। <laughs> 1800 आंसर आना चाहिए हमारा तो। बाकी बी तो नहीं पूछ लिया, हो सकता है बी का दिक्कत हो, है ना। बाकी यार आना तो यही चाहिए, देखो हिसाब किताब तो हमारा यही कहता है, बाकी तो सही है। बी का पूछा है तो बी, बी कर लो यहां पर, तो 450 इंटू पांच, बाईस सौ पचास, तो बाईस सौ पचास बी पूछा है भाई, है ना, बी पूछा है, बी आंसर हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इसको बी कर लो, है ना। बाकी ए का आंसर होगा अठारह सौ, कोई गलत नहीं है, सब कुछ बढ़िया फर्स्ट क्लास है। हाँ अठारह सौ ही आएगा, वो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, ओहो खूबसूरत, अद्भुत, मजा आ जाएगा। मतलब अब आप देखते ही पता है, मैं भी अगर होता ना आपकी जगह तो पता है मैं क्या सोचता, ऐसे क्वेश्चन कैसे होंगे, मैं तो कभी सोच ही नहीं सकता ऐसे क्वेश्चन मेरे से हो जाएंगे। लेकिन क्या होता है कि डेटा देख के, ये देख के हम घबरा जाते हैं, और जैसे जैसे बदलाव आया जीवन में, आगे बढ़ता गया, तो मैंने एक ही चीज सीखी लाइफ में, जस्ट ट्राई यार, एक बार ट्राई तो करता हूं। तो वो ट्राई करते करते इतना ज्ञान बढ़ जाता है ना इंसान का। तो मैं तुमसे भी यही सलाह दूंगा, लाइफ में जब आपको लगता है ना कि आप बहुत गिव अप कर रहे हो यार, अब नहीं होगा मेरे से, तो बस एक बार अंदर से आवाज आ जाए, एक बार कोशिश कर लेता हूं यार, उस दिन जिंदगी बदल जाएगी तुम्हारी। आ जाओ अब इस क्वेश्चन को ट्राई कर लो, चलो नहीं होगा कोई बात नहीं, और क्या होगा इससे ज्यादा। क्लियर हो गया है वैसे, partnership क्लियर है तुम्हारा, अब तो बस ये आप तो एक्सपर्ट बन रहे हो अब, और उसी पे काम करना है, तो बस अब से देख लो। आ जाओ चलो, जिन्होंने जिन्होंने बस पढ़ा पढ़ लिया ना, मेरे लिए उतना ही काफी है, बाकी कराना मेरा काम है। क्वेश्चन को देखो एंजॉय करते हैं यार, आप तो सीखने आए हो मुझे पता है। आओ ए और बी है सर, उन्होंने क्या किया सर, व्यापार में देखो छत्तीस हजार रुपए लगा दिए और बी ने पैंतालीस हजार रुपए लगाकर जुड़ गया। चार महीने बाद क्या किया बी ने, अपनी पूंजी का चार बटे नौ निकाल लेता है। अरे ले, यानी कि मतलब इसने जो पैसा लगाया वो चार महीने तक लगाया, हाँ, और कोई कोई दिक्कत थोड़ी हो रही है बाकी, बोले कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप ऐसा करो हजार को आप हटा सकते हो, हजार की कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि छत्तीस और पैंतालीस डेटा रहना बहुत जरूरी है। बस देखो कितना फायदा कर रहे हैं अपन, दिमाग से खेलो बस। ठीक है गुरुजी देख लेंगे जो भी होगा, बाकी किस्मत है अपनी। चार महीने बाद क्या किया आपने, चार महीने बाद क्या किया, बी ने अपनी पूंजी चार बटे नौ निकाल दिया। तो आप मुझे बताओ चार बटे नौ निकाल दिया तो बचा कितना, दिमाग से बताओ बस, मैं आपसे चाहता ही नहीं कुछ और। चार बटे नौ निकाल दिया, बी की बात कर रहा हूं, बचा कितना? अब तुम दो मिनट में कह दो पांच बटे नौ, यानी कि पैंतालीस का पांच बटे नौ पच्चीस।
कितने महीने के लिए बचेगा? अब आठ महीने के लिए। क्या बात है। उसके पांच महीने बाद अपनी मूल पूंजी का, ओहो मतलब ये बी कर रहा है सारा खेल, ठीक है भाई बी को हम देख लेते हैं बाद में। तो ये कर लिया चार महीने बाद, और उसके पांच महीने बाद, यानी कि उसके पांच महीने बाद, यानी कि पांच महीने तक यहां भी यही चला है उसका, अब नौ महीने हो गए। अपनी मूल पूंजी का ग्यारह बटे नौ दोबारा से इन्वेस्ट कर देता है। मूल पूंजी पैंतालीस, पैंतालीस का ग्यारह बटे नौ यानी कि पचपन री इन्वेस्ट कर रहा है, री इन्वेस्ट कर रहा है। वह पांच महीने बाद अपनी मूल पूंजी का ग्यारह बटे नौ पुनः निवेश कर देता है। खेल खिलाड़ियों को बना दें। एक बच्चा कह रहा है सर पांच होगा, पांच कर दिया ना। अरे तुम टेंशन क्यों लेते हो, हमने आगे क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं था यार, तुम बड़ी टेंशन में आ जाते हो यार बहुत जल्दी यार, ऐसे मत किया करो। आओ तो पचपन और री इन्वेस्ट कर दिया, यानी कि सर पच्चीस और पचपन कितना हो गया, दोबारा से निवेश कर देता है पचपन, तो पच्चीस और पांच अपने वो हो गया भैया तीस और अस्सी, अस्सी कितने महीने के लिए, तो नौ तीन महीने के लिए। बस यहां किससे गुणा हो जाएगा, बारह से। तकलीफ है क्या सज्जनों को? अरे कोई टेंशन है क्या? यहां तक आप में से अगर किसी को कोई तकलीफ आई हो तो मैं हूं, अभी भी मैं यहीं हूं। आप यहां तक देख लो बस कि सर हमें यहां तक कोई तकलीफ आई है। क्वेश्चन लग रहा था ना कठिन होगा, जैसे जैसे पढ़ते चले गए वैसे वैसे बनता चला गया, और ए ने कुछ छेड़ा ही नहीं तो ए को बारह से गुणा कर दिया बस, और इसने अपने महीने में जाने क्या क्या बदलाव करता रहा। ठीक है सर, अब ए को छत्तीस इंटू बारह करेंगे तो चार सौ बत्तीस आ रहा है, और बी को क्या आ रहा है देखो, ये हो जाएगा सर एक सौ अस्सी, ये हो जाएगा पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और दो सौ चालीस, पांच चार पांच सौ पैंतालीस, और ये हो गया ए और बी का अनुपात। तो टोटल कितना आ रहा है, पांच और दो सात, चार और तीन सात, नौ, नौ सौ सतहत्तर बराबर चौदह छह पांच पांच जीरो। अरे यार मजा आ रहा है। तो यहां देखो कितनी बार जाएगा ये सर, अस्सी कैसे आया, अस्सी कैसे आया, अभी बता रहा हूं। अब अब मैं पहुंच के आया हूं यहां तक, तो अभी एक बार इसको कर लेते हैं। ये कट गया डेढ़ सौ बार, पंद्रह छह की नब्बे, और पंद्रह नंबर एक सौ पैंतीस, तो उसी से कट रहा है डेढ़ सौ बार। तो उनके लाभ, ए और बी के लाभ का अंतर कितना है, तो इनका डिफरेंस कितना आ रहा है डियर, तो तीन, चार में से तीन गया तो एक, एक सौ तेरह में से डेढ़ सौ का गुणा कर दो, पंद्रह तिया पैंतालीस, कैरी आया चार, पंद्रह एकम पंद्रह और चार उन्नीस, पंद्रह एकम पंद्रह सोलह, सोलह नौ सौ पचास आंसर आ जाएगा। भाई यहां तक किसी को तकलीफ है तो मैं अभी हूं, चिंता ना करो। सर अस्सी नहीं सौ होगा, ऐसे बच्चे बोल रहे हैं।
यही मिस्टेक कर गए आप, यही कर गए बस। दोबारा से, दोबारा से देख लीजिए, आपको यहाँ तकलीफ है, यहाँ तक तो आप पैक थे पूरा, यहाँ तक टेंशन नहीं थी आपको। दोस्तों ये बोला जा रहा है कि उसके पाँच महीने बाद अपनी मूल पूंजी का ग्यारह बटे नौ निवेश करता है। अरे बुद्धुओं, इसी में तो करेगा। अब यह है कितना उसके पास, पच्चीस। जब आप उसको पचपन इन्वेस्ट करा रहे हो तो लास्ट वाले धन में ही तो करेगा। वो तो उसने डेटा बताया है कि मैं इतना कर रहा हूँ, मूल पूंजी का इतना कर रहा हूँ, वो आपने डेटा लिया और इसमें जोड़ दिया। ये थोड़ी बोल रहा है कि मूल पूंजी में जोड़कर कर रहा है। इतनी कहानी अपने आप क्यों बना लेते हो यार, भाषा का खेल है, अपनी मर्जी से थोड़ी चल रही है कहानी। आप दोबारा से सुनो, आपकी बात में और मेरी बात में कितना अंतर है, और क्वेश्चन भी वही कह रहा है जो मैं कह रहा हूँ। वह पाँच महीने बाद अपनी मूल पूंजी का ग्यारह बटे नौ निवेश कर देता है। सही बात है, पचपन निवेश कर देता है, लेकिन करेगा किसमें, लास्ट, लास्ट वाले इन्वेस्टमेंट में तो जोड़ के करेगा। ये थोड़ी बोला है कि मूल पूंजी में, मूल पूंजी का ग्यारह बटे नौ जोड़कर इन्वेस्ट करता है। अगर ऐसा बोलता तो सौ आता। हो जाएगा क्लियर, क्या फर्क पड़ रहा है, थोड़ा सा फोकस होके सोचो। चलिए अस्सी समझ नहीं आया, वही तो मैं बता रहा हूँ। तो जो भाई लास्ट में पैसा है उसी में उतना कर रहा है बस। वो डेटा आया कहाँ से, यहाँ से आया। अब उसमें ये थोड़ी बोला है कि मूल पूंजी में जोड़ के बता भाई, ऐसा नहीं बोला उसने। एक बच्चा कह रहा है कॉम्प्लिकेटेड बना रहे हो। अरे भाई आज तक तुमने ऐसे क्वेश्चन किए कहाँ हैं जो तुम कॉम्प्लिकेशन की बात कर रहे हो यार। इसलिए पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। होगा भी ऐसे ही, दिमाग तुम्हें ही चलाना है और कोई नहीं आएगा। आइए, खुद का दिमाग खुद की जिम्मेदारी। आइए और लाइक करिए खींच के भाई साहब, जितने भी विद्यार्थी देख रहे हैं आपसे विनती है। नौ सौ सत्तर डायरेक्ट कैसे काट दिया, हम्म, कैलकुलेशन अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं। <coughs> ले भाई बढ़िया क्वेश्चन है, जिसको नहीं आता है वही सीखेगा, अरे मजा आ जाएगा यार। आओ, ए और बी है सर, उन्होंने क्या किया, एक व्यवसाय शुरू कर दिया। बी का इन्वेस्टमेंट ए के इन्वेस्टमेंट का ढाई गुना है, ए के इन्वेस्टमेंट का। तो ए अगर दो कर रहा है तो बी पांच करेगा। एग्री कर रहे हो क्या? अरे करो एग्री, बिल्कुल कर रहे हैं। ए और बी ने निवेश की अवधि का संगत अनुपात, टाइम का रेशो तीन अनुपात एक है। ये इन्वेस्टमेंट है, ये टाइम है। ए और बी ने मिलकर कुल इतने रुपए अट्ठाईस हजार रुपए था मिलाकर, और कुल अर्जित लाभ ए के निवेश से पच्चीस हजार रुपए कम था, तो वार्षिक लाभ में ए और बी के हिस्सों का अंतर बता दो। वाह यार, ये बढ़िया था। तो मेरे से बोल दिया इन्होंने कि सर सात रेशो बराबर अट्ठाईस हजार है, तो एक रेशो बराबर आपका चार हजार हो गया, जैसा बोला है। और ए के निवेश से पच्चीस सौ रुपये कम था, तो ये अपना अगर चार हजार हो गया ना, तो बी का इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा, बीस हजार, और ए का इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा, आठ हजार। इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं अभी मैं, ठीक है। अब बोला जा रहा है सर ए, ए और बी एक महीने के लिए, एक महीने के लिए आ, जो उनका पूंजी का है वो आपको देखना है। तो यहाँ आप ये कह सकते हो कि इनके टाइम का जो रेशो है वो कितना है, तीन अनुपात एक, यानी कि इसमें टाइम का भी मैंने गुणा कर दिया, तो ये हो गया आठ या चौबीस हजार और बीस हजार। ठीक है सर, यहाँ तक कोई तकलीफ, यहाँ तक कोई तकलीफ थोड़ी है नहीं। इसका रेशो कितना आ रहा है, छह अनुपात पांच आ रहा है, कोई दिक्कत? ये इनका अब रेशो आ गया जो अपना इन्वेस्टमेंट हुआ है, और यही आपका क्या है, लाभ का अंतर भी बोला जा रहा है कि बोला जा रहा है सर आपका जो है ना पच्चीस सौ रुपये कम है। अब वैसे जो अंतर आएगा आपके सामने, यहां पर पच्चीस सौ रुपये कम है, कुल अर्जित वार्षिक लाभ ए के निवेश से पच्चीस सौ रुपये कम है। बोलो गलत कह रहा हूं क्या? बोलो सही कह रहे हो। तो अब कहानी कहां है सर? कहानी ये है कि जो आपका लाभ हो रहा था, जैसे कि आप यहां देख रहे हो कि आपके सामने ये आपका बीस हजार आ रहा था और वह आपका कुल आ, कुल जो निवेश है वो अट्ठाईस हजार था, तो कुल अर्जित वार्षिक लाभ अट्ठाईस हजार ए के निवेश से पच्चीस सौ रुपये कम था, तो ए का निवेश था कितना? बीस हजार, बचा कितना? आठ हजार, उससे पच्चीस सौ रुपये कम यानी कि पचपन सौ। तो ग्यारह रेशो बराबर पचपन सौ, एक रेशो बराबर पांच सौ, और यही पूछा गया है ए और बी के हिस्से का अंतर पांच सौ रुपया। मजेदार क्वेश्चन है सारे, डायरेक्टली भी हो रहा था भाई, भाई, चीजें तो समझानी पड़ेंगी ना भाई साहब तुम्हें, तभी तो मजा आएगा। नेक्स्ट करिए, अगला प्रश्न करिए, लास्ट कर रहे हैं समय की कीमत को देखते हुए। आराम से करो भाई, तसल्ली से करो, सही कर दिया तो मान जाएंगे हम। और भाई खींच के दिल से लाइक किया करो यार, तुम कर लाइक नहीं करते यार, बताओ आएगा भाई। <clears throat> मुझे प्रायिकता नहीं आती, क्या करूं? पढ़ाया है भाई, वही करना है तुम्हें। ऐसा तो कभी नहीं होगा कि जब तुम सोचो कि बस अपने आप सोचने से आ जाए। ए चार हजार रुपए की धनराशि से व्यापार शुरू करता है। आरंभ से तीन माह के बाद में बी ए के इन्वेस्ट में से पांच सौ रुपए अधिक धनराशि के साथ आ जाता है। तो बी पांच सौ रुपए ज्यादा लगा लेता है, पैंतालीस सौ रुपए लगा लेता है और जुड़ जाता है। तीन माह के बाद बी जो आता है वो ए के तीन माह के बाद आता है, याद रखना, ठीक है। व्यापार में, व्यापार के आरंभ से नौ महीने बाद बी अलग हो जाता है। तीन महीने बाद आया और नौ महीने बाद अलग हो गया आरंभ से, यानी कि बी ने करा छह महीने ही काम, तीन महीने बाद आया, नौ महीने तक चला गया, छह महीने काम किया, ठीक है। सी है ना, बी की धनराशि से पंद्रह सौ अधिक लगाता है और आ जाता है, यानी कि अब ये आ जाएगा छह हजार रुपए लगाकर, सी आ गया और कुल बी का हिस्सा दे रखा है। अब काम ही खत्म, यानी कि ये हो गया बारह महीने, क्योंकि ये बेचारा कहीं गया ही नहीं, ये छह महीने, ये नौ महीने, यानी कि इसका बचा तीन महीने का काम। अब बस रेशो बना लो। तो सर देखो, बारह चौके अड़तालीस हजार, नब्बे, नौ चौके नौ, नौ तिया सत्ताईस हजार, और छह तीन अठारह हजार, तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो, तीन से काटा सोलह बार, तीन से काटा नौ बार, तीन से काटा छह बार, नौ बराबर आपका अठारह हजार है, एक बराबर आपका दो हजार, तो कुल वार्षिक लाभ तो पच्चीस और छह इकतीस, इकतीस इंटू दो बासठ, मामला हो गया सेट। मजा आ रहा है? अरे बोल दीजिए यार सर मजा आ गया सर, एक बार बोल दीजिए और खींच के लाइक कर दीजिए भाई। मतलब कुछ कठिन है ही नहीं, आप बस ट्राई करिए, हो जाएगा। अब ये कुछ क्वेश्चंस हैं, इन्हें एक बार आज कोशिश करिएगा जिन्होंने कल नहीं की कोशिश। शाम को टेस्ट भी होगा, टेस्ट में एलिमेंट्री जो क्वेश्चंस आएंगे, लगभग मैं ये सोच रहा हूं कि मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डालता हूं partnership के। बोलो क्या विचार है आपका? जितने भी प्रीवियस ईयर आए हैं, मतलब जितने भी, ये तो प्रीवियस ईयर नहीं है, मतलब ये तो उस तरह के हैं कि भाई आपके एग्जाम में, अच्छे एग्जाम में आए हुए लाया हूं मैं, ऐसे मत नहीं बात। हाँ, तो ये जो पीवाईक्यू है, जैसे कि अपने जो रेलवे में आए हैं, ssc में आए हैं, बैंक में आए हैं, तो तीनों का मैं मिक्सचर बना दूं आज, खा लेना। देखते हैं आज क्या करते हो आप। partnership का टेस्ट होगा बढ़िया वाला, मतलब बढ़िया मतलब जो भी हमने सीखा है और उड़ा देना क्वेश्चन आज। भाई छोटा सा टेस्ट होता है, डेली लेता हूं इसी क्लास से रिलेटेड, तो इन क्वेश्चनों को आज करना। आई थिंक कल खा जाएगा ये, कल हो सकता है खा भी जाए, तो देखते हैं अगर लगता है तो कितने क्वेश्चन बाकी है हैं तो मतलब कल भी ले लेंगे इसको, फिर अपना परसों से मिक्सचर चालू कर देंगे, है ना। चलिए, और अभी दो बजे मैं आपको ये बताने वाला हूं, जिनको टेंशन हो रही है कि सर सीबीटी टू की तैयारी कैसे करूं, और उनको मैं ये बता दूंगा कि भाई तैयारी गजब की चल रही है, बस मन से मानो, क्योंकि जो कॉन्फिडेंस ऐसी चीज होती है इंसान को आ जावे तो वो दस नंबर ज्यादा ले आता है और नहीं आवे तो दस नंबर घट जाते हैं। सारा खेल मेंटेलिटी का है, है ना। ये कहानी इस तरह से चलती है। और भाई देखो, हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था कि तेरे बस का नहीं है, उनको भी तो करके दिखाना है। चलिए, सो बस अभी साढ़े बारह बजे ग्रुप डी होगा, साढ़े छह बजे टेस्ट होगा। नीचे मैं कमेंट सेक्शन में लिंक डाल दूंगा, टेलीग्राम पर भी लिंक डाल देता हूं मैं। लाइव टेस्ट होता है, आप लोगों को इस टेस्ट में जरूर आना है और टाइम पर आना है भाई। डेली होता है, जो भी पढ़ाता हूं उसका टेस्ट। इससे बढ़िया सुविधा क्या होगी आपको। रात को आठ बजे आपके लिए मॉक टेस्ट चालू है, उन मॉक टेस्ट को लगातार लगाते रहो, अपनी रैंक इंप्रूव करो, क्योंकि अगर आप जिस दिन आप अंडर फिफ्टी आ गए ना, उस दिन खेल हो जाएगा। और उसके लिए ऐसा नहीं है कि किसी भी दिन तैयारी करके बैठोगे, नहीं नहीं, प्रैक्टिस से ही प्रैक्टिस में इंप्रूवमेंट आता है। जिंदगी में याद रखना, तुम, तुम चाहे कितनी ही चीजें पढ़ लो, लेकिन जिस दिन आप प्रैक्टिस में लगोगे ना, तो आपको खुद को पता लगेगा कि क्या वैल्यू होती है प्रैक्टिस की। सो इसलिए मैंने ये कंटिन्यू कर रखा है और ये कंटिन्यू चलेगा जब तक तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो जाता।
ठीक है। और टेस्ट होगा साढ़े छह बजे, जरूर दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में लिंक डाल दूंगा, टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा, ध्यान रखना मेरे टेलीग्राम पर, ठीक है। चलिए, आज से मेरा नया कोर्स शुरू हो रहा है, मेरा फाउंडेशन बैच पांच बजे। साहिल टेन कोड लगाकर जुड़िए और मजे से पढ़िए। ऐसा पढ़ा दूंगा कि जिंदगी भर याद रखोगे। पिछले साल भी यही किया था और इस साल भी, और जोशो खरोश के साथ पढ़ाने वाला हूं, क्योंकि जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, जो कि ssc, बैंक, रेलवे, डिफेंस और स्टेट एग्जाम्स का एक ही होगा, मैं तो वही आपको ओरिएंटेड लेकर चल रहा हूं और आपके जितने भी पैटर्न्स हैं उन सबको कवर कर रहा हूं, नए पैटर्न को। अरे आने दो ना, जो भी आ रहा है सबको एक साथ ही पढ़ो ना, तैयारी होनी चाहिए पूरी कंप्लीट। Unacademy लर्नर ऐप पर जाना है, ssc वएसएससी सब फूट जाएंगे। ssc एग्जाम्स पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, चौबीस महीने का बैच लेना है, साहिल टेन कोड लगा देना है। अब जैसे ही साहिल टेन लगाकर प्रोसीड टू पेपर जाओगे, डिस्काउंट मिलेगा, तभी कनेक्ट हो पाओगे। साहिल टेन लगाकर Unacademy पर मेरे साथ जुड़िए और डिस्काउंट पाइए। आस्क के डाउट फीचर, ये एक फीचर है जहां पर आप अपने डाउट को ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि मेरे पीछे वो कौन, एक बंदा, हर एक स्टूडेंट के लिए एक बंदा असाइन किया गया है वहां पर। आप फोटो भेजिए, सॉल्यूशन आएगा, बोले ये ले अभी डाउट सॉल्व कर, वरना छोड़ेंगे नहीं भाई। तो यही चक्कर है। अब ये बहुत अच्छा फीचर आ चुका है, तो कोई भी डाउट आए फोटो खींचो और डाउट पाओ सॉल्यूशन। आज अगस्त में आपका क्या है, ssc के लिए जो ऑफर है वो मिल जाएगा। अभी जुड़िए मेरे साथ और बस आज से शुरू है मामला, मेला शुरू हो गया भाई आज से। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। चलिए साहिल टेन लगाकर जुड़िए, बढ़िया तरीके से लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much, thank you for watching. अच्छे से पढ़िए, साढ़े बारह बजे मिलते हैं और टेस्ट जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, अच्छा लगता है यार, काफी तुम्हारा इंप्रूवमेंट देख के दिल खुश हो जाता है और मैं चाहता भी यही हूँ, तुम बेफिक्र हो जाओ, बस आराम से अपनी जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं उनमें इंप्रूवमेंट लाओ। बाकी जो मेरे को समय दे रहे हो उस समय का आपको रिजल्ट आएगा, बस ईमानदारी से देना, ऐसे गाली दे के मत देना, कुछ नहीं होगा। विश्वास करो तभी आप चीजें रिजल्ट देख पाओगे, है ना। कहते हैं ना कि यार मेरे को तो दिखते ही नहीं है, मैंने कहा मेरे को तो रोज दिखते हैं, ईश्वर की बात कर रहा हूँ। तो वो सोचने सोचने का नजरिया है। तो इसी तरह से जब हम पत्थर में भी भगवान को देख लेते हैं तो हम पे भी भरोसा करके देखिए, मजा आ जाएगा। Take care, love you all, धन्यवाद।